हेलो गाईस अच्छी इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपने डाइलर को कैसे ढून सकते हैं अब गाईस यह जाता कैसे है और या फिर यह लोश कैसे होता है हमसे और हम इसको फाइंड कैसे करेंगे यह सारा प्रोसेसτι मैं आपको बताने वाला हूँ तो इस वीडियो को सुरू से एंड तक देखेगा और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा अब गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं डाइलर हमारा होम इसके रिन पर है तो यह खो कहा से गया तो मैं आपको गाइस इसका खोने का प्रसाइस भी बताओंगा और इसको कैसे हम दोबारा इनेवल कर सकते हैं अगर हम डिसेबल कर देते हैं इसको वो भी मैं आपको बताओंगा तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँगा यह disable कैसे होता है तो यहाँ पर गाईस आपको इसको डाइलर को पकड़ना है और एप इंफो में ला देना है अब जब आप इसको एप इंफो में लाएंगे तो यहाँ पर यह contact manager में convert हो जाएगा तो यहाँ पर आप इसको जैसे disable करते हैं देन यहाँ मुबाइल से बिल्कुल गायब हो जाएगा आपको यह कहीं पर भी नहीं मिलेगा अब ऐसा होता है गाईस किसी को पता नहीं रहता है कि यह disable हो चुका है हम इसको enable कैसे करेंगे क्या process है इसका वो बहुत से लोगों को नहीं पता रहता तो गाईस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा डाइलर गायब हो चुका है अब आपको डाइलर नहीं मिलेगा आपके पूरे फोन के अंदर तो गाईस बहुत से लोगों को यह problem होती है कि उनका डाइलर जो है लोच्ट हो जाता है उनके बाद उसके बाद उसको जो है डूढ़ना जो थोड़ा मुस्किल जाता है तो यहाँ पर हम आपको disable करना मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आप disable कर सकते हैं यह गलती से हो जाता है दोनों situation हो सकते हैं तो आप इसको enable कैसे करेगी तो यहाँ पर आपको अपने mobile की settings में जाना है उसके बाद यहाँ पर आपको apps के section में जाना है आप देख सकते हैं आप apps तो इसको खोल लेना है अब यहाँ पर जो हमारे manage करने के लिए होता है उसके बाद जो आता है हमारा आल का feature आ जाता है तो आल के अंदर हमें वो सारे feature मिल जाते हैं अब guys यहाँ पर dialer तो हमें मिलेगा नहीं क्योंकि मैंने आपको पहले बताया app info में हमारा contact manager हो गया था हो तो हमें यहाँ पर contact manager को ढूड़ लेना होगा तो यहाँ पर तो contact manager आपको जब तक मिलेगा जब आप उसको disable नहीं करते लेकिन अगर आप disable करते हैं तो वो आपको यहाँ मिलेगा Contact Manager जो है Disiable के feature में मिलेगा तो यहाँ पर आपको Contact Manager पर क्लिक कर देना है और इसको Enable कर देना है अब जैसे Enable करेंगे आप तो यह जो है आपकी Home Screen पर आ जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आचुका है तो मैं इसको यही पर दुबारा डाल देता हूँ आप देख सकते हैं डाइलर सक्सेस्फुली हमारे मुबाइल में चल भी रहा है तो यह तक है इस प्रोसेस अपने डाइलर अगर आपके मुबाइल में खो जाता है तो उसको Find करने का तरीका तो गाइस उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आई होगे अगर पसंद आई हो तो गाइस लाइक करना लाइक करने के साथ साथ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करती जगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए Bye and Take Care